सब को नमस्कार दिल्ली ने शिक्षा के क्षेत्र में बहुत सारे क्रामतिकारी कदम उठाए है एक तरफ स्कूलों के इंफ्रसेक्चर को ठीक किया गया पढ़ाई अच्छी की गई टीचर्स को ट्रेनिंग दिल लाने के लिए ब्रॉड भेजा गया विदेशों में भेजा गया कई नए पाठिक्रम शुरू किये गए जैसे happiness classes, देश भक्ती curriculum, business सिखाने के लिए बच्चों को entrepreneurship classes, कई special किसम के school शुरू किये गए जैसे अभी एक school शुरू करने जा रहे हैं जहां traffic lights के उपर जो बच्चे भीख मांगते हैं, वो एक तरह से समाज के सबसे कमजोर वर्ग होते हैं, उनके तरफ किसी का ध्यानी जाता है, वो किसी का vote bank भी नहीं होते हैं, उन बच्चों को mainstream में लाने के लिए एक residential school बना रहे हैं हम लोग, इस तरह से एक armed forces preparatory school बनाया है, जहां पर बच्चों को forge में भरती करने के लिए training दी जा रही है, उसी तरह से sports university बनाई है, जिसका मकसद है देश ज्यादा से ज्यादा Olympic और अंतराश्ट्रे सतर पर medal लेकिया है, skill university तयार की है, जिसमें बच्चों को रोजगार के लि बार-बार कहते हैं कि हमें भारत को सब को मिलके हमें भारत को दुनिया का number one देश बनाना है, भारत दुनिया का number one देश तब तक नहीं बन सकता, जब तक इस देश के हर बच्चे को अच्छे से अच्छे शिक्षा नहीं बने मिलेगी, और ये काम हमें बहुत कम समय में करना है 75 साल खराब हो गए अब बहुत कम समय में अपने को हर बच्चे तक अच्छे से इच्छे शिक्षा परचानी है यह कैसे होगा उस दिशा में आज जो मैं एलान करने जा रहा हूं यह एक बहुत महत्रपून और बहुत ही क्रांतिकारी कदम है शिक्षा के क्षित्र में यह न स्कूल बनाएंगे बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो स्कूल नहीं जा पाते हैं गाओं में स्कूल नहीं है यह स्कूल बहुत दूर है दूसरे गाओं में स्कूल है जा नहीं सकते हैं बीच में नदी पढ़ती है ऐसी बहुत सारी बेटियां हैं हमारे समाज के अंदर जिस ऐसी बच्चेयां जो घर में हैं वो घर बेट के एजुकेशन कर सकती हैं ऐसे बहुत सारे बच्चेयां जो काम पे लग जाते हैं बच्पन में होना नहीं चाहिए पर काम पे लग जाते हैं ऐसे सारे बच्चों तक आखरी से आखरी बच्चे तक शिक्षा पहुंचाने के लि जारा अपना ये मानना है कि school तो class में आना ही चाहिए, school होना ही चाहिए, school में बच्चों को physically आना चाहिए, लेकिन जिन लोगों, जिन बच्चों तक वो school नहीं जिन बच्चों को physical school मुहया नहीं हो पाता है, किसी भी कारण वाश। उन तक कम से कम शिक्षा तो पहुँचे, यह virtual school उन बच्चों को शिक्षा पहुँचाएगा, तो इसमें क्या होगा, इसमें classes जो है online होगी, जो बच्चे online classes attend कर सकते हैं, online attend कर लें, जो नहीं भी कर सकते हैं, तो जो online classes है, वो उसमें डाल दी जाएंगी, record में डाल दी जाएंगी, तो बच्चा जब भी free होता है, वो जाके उसको अपनी class को देख सकता है, school का नाम है, daily model virtual school, DMVS, daily model virtual school की आज से शुरुवात की जा रही है, नौवी class में, ये नौवी से बार्मी का होगा, लेकिन अभी शुरुवात है, तो नौवी class में applications आज इसमें applications invite की जा रही है, भरती के लिए, 2022 और 2023 के academic year के लिए, नौवी class की applications आज से invite की जा रही है, इसमें जरूरी नहीं की student को दिल्ली का होना हूँ, पूरे देश से, कोई भी बच्चा, किसी भी कोने से, गाओं के किसी भी कोने से, शहर के किसी भी पूरे देश से, कोई भी बच्चा, इस school में apply कर सकता है, website पे apply करना है www.dmvs.ac.in, www.dmvs.ac.in, 13 साल से 18 साल का कोई भी बच्चा, जिसने 8 मी class किसी भी रेजिस्टर, recognized school से की है, वो बच्चा 9 मी class के लिए इसमें apply कर सकता है, ये school जो है, Delhi Board of School Education जो अभी हम लोगोंने कुछ दिन पहले बनाया था, उससे affiliated होगा, और इसमें ये जैसा मैंने बताया है कि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो किसी भी कारणवश, physically school में नहीं जा पाते, ऐसे सब बच्चों के लिए ये लाबदा एक होगा, हम इसमें ना किवल पढ़ाएंगे बच्चों को, हम बच्चों को 11, 12 में, जेई के, नीट के, सीउएटी के, ऐसे सभी competitive exams की तयारी करने भी मदद करेंगे, हम इन competitive exams के तयारीयों के लिए जो experts हैं, उनको हम लेके आएंगे, ताकि बच्चों को इसके लिए तयारी की जा सके, अलग-अलग subject के अलग-अलग तयारी करवाई जाएगी, skill-based भी तयारियां कराई जाएगी, ताकि जो बच्चे साथ-साथ कुछ profession भी करना चाहें, तो वो साथ-साथ part-time profession भी कर सकते हैं, skill-based उनको वो भी दी जाएगी, training भी दी जाएगी, इसमें एक schooling platform होगा, हर बच्चे को एक ID दिया जाएगा, password दिया जाएगा, वो उस ID और password से उस schooling platform पे login करेगा, और schooling platform पे login करने के बाद, वो live classes अटेंड कर सकता है, recorded videos एक्सेस कर सकता है, supplementary learning material ले सकता है, tutorials कर सकता है, assessments, online assessments होगी, एक digital library होगी, बहुत बड़ी digital library होगी, वो digital library का सारा content वो एक्सेस कर सकता है, और ये जो है, किसी भी time, 24 घंटे में किसी भी time वो एक्सेस कर सकता है, ये schooling platform, Google और school net India, इन दो world famous organizations ने बनाया है, और teachers जो है, इस school के उनको specially तयार किया गया, इन virtual classes को पढ़ाने के लिए, तो मैं समझता हूँ कि, शिक्षा के क्षित्र में, ये एक बहुत बड़ा क्रांतिकारी कदम, साबित होगा, आजादी के बाद से, शायद पहली बार, इतने बड़े स्थर के उपर, आप जैसे आप imagine करके देखे, एक टीचर पढ़ा रहा है, उसको कई हजार स्टूडेंट से एक साथ देख रहे हैं, तो एक साथ देश के कोने कोने से, कई सारे स्टूडेंट से, एक बहुत अच्छे टीचर को एक्सेस कर सकते हैं, तो ये बहुत बड़ा कदम होगा, और मैं उमीद करता हूँ कि हर बच्चे को आने वाले समय में, हमारे देश के हर बच्चे को अच्छी से अच्छी शिख्या मिले, नमस्कार,